Hello students, welcome to Kalyani IAS Academy. As you know, हमारी साइंस की सीरीज चल रही है और इस सीरीज में अगर मैं आज की बात करूं तो आज के सेशन से हम physics जो है उसको स्टार्ट करने वाले हैं। अब प्रीवियस सेशंस में मुझे लगता है आपको पता ही होगा कि हम जो है जीव विज्ञान यानी बायोलॉजिकल साइंस को कवर कर चुके हैं, जिसके अंदर दो चीजें जंतु विज्ञान यानी जूलॉजी और वनस्पति विज्ञान यानी बॉटनी, ये दोनों हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमारा जो आज का सेशन है उससे हम भौतिक विज्ञान को स्टार्ट करने वाले हैं। अब आप कहेंगे सर भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान आखिर इन दोनों में क्या अंतर होता है? तो देखिए, जीव विज्ञान में हम क्या करते हैं, सजीव का अध्ययन करते हैं, जीवित का अध्ययन करते हैं, जैसे जंतु हुए या फिर पादप हुए। पर जो भौतिक विज्ञान होता है उसमें क्या होता है, हम सजीव का नहीं निर्जीव का अध्ययन करते हैं। सर निर्जीव मतलब जैसे टेबल हो गई, कुर्सी हो गई, या फिर दिन रात हो गए, या फिर और दूसरी प्राकृतिक घटनाएं हो गई। अब ये जो भौतिक विज्ञान होता है इसको हम दो शाखाओं में बांट सकते हैं। पहला भौतिकी यानी physics और दूसरा रसायन विज्ञान यानी कि केमिस्ट्री। पर सर भौतिक विज्ञान को हम इन दो शाखाओं में क्यों बांटते हैं? देखिए, यूं तो पूरा विज्ञान क्या है, एक ही विषय है अपने आप में, पर जब हम उसकी बात करते हैं विभाजन की, तो पढ़ने के और समझने के अध्ययन के अलग-अलग आधारों के आधार पर अलग-अलग शाखाएं जो हैं इसमें निकल जाती है। जैसे अगर हम ब्रह्मांड की बात करें तो पूरा ब्रह्मांड जो है द्रव्य से बना है और इसके अलावा द्रव्यों में क्या होती है तो ऊर्जा होती है। तो जब हम द्रव्य और ऊर्जा का अध्ययन करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, physics कहते हैं। अब इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो इसी चीज को हम जो है आणविक स्तर पर या एक अणु के स्तर पर भी पढ़ते हैं। और जब हम ऐसा करते हैं तो हम पदार्थ और अणु का जब अध्ययन करते हैं तो उसको हम केमिस्ट्री कहते हैं। तो ये बातें जो है आपको स्पष्ट होनी चाहिए। इसके अलावा हम चाहे जूलॉजी की बात करें, बॉटनी की बात करें, या फिर हम भौतिकी की या फिर रसायन विज्ञान की बात करें, चारों के क्या होते हैं, अपने अपने जनक होते हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। अब चूंकि हम आज physics स्टार्ट कर रहे हैं इसलिए physics के जो जनक है न्यूटन, उनके बारे में हम समझेंगे। और इसके साथ ही आज ही के सेशन में हम अपना एक पूरा यूनिट, यूनिट एंड measurement यानी मापन एवं मात्रक, इसको भी क्या करेंगे, खत्म करेंगे।
अब इसके बाद सबसे पहले मैं समझता हूं आप सबके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि आखिर भौतिकी यानी physics जो है ये क्या होता है। तो देखिए, physics जो है ये एक ग्रीक भाषा के शब्द फ्यूजिस से लिया गया है। अब फ्यूजिस का मतलब क्या होता है? तो देखिए, फ्यूजिस का मतलब होता है प्रकृति। अब आप कहेंगे सर प्रकृति क्या है? तो देखिए, अगर हम अपनी बात करें तो हम अपनी आंखों से जिन भी चीजों का दर्शन कर रहे हैं वो सब क्या है? प्रकृति है। जैसे दिन रात का होना, ये क्या है? ये प्रकृति है। इसके अलावा प्रकृति जो है इसके कारण क्या होती है? प्राकृतिक घटनाएं होती हैं, जिसका उदाहरण जैसे मैंने आपको अभी एक बताया दिन रात का होना, या फिर बारिश के बाद हम कह सकते हैं इंद्रधनुष का बनना। और इसके अलावा भी अगर मैं बात करूं और भी अन्यत्र चीजें हैं जैसे प्रकाश वगैरह, तो ये सब क्या होता है? प्रकृति में आता है। अब आप कहेंगे सर भौतिकी शब्द कहां से आया? तो देखिए, अगर हम physics के ही संस्कृत समतुल्य शब्द की बात करें तो वो क्या है? भौतिकी है, जिसका मतलब क्या होता है? यही प्रकृति होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भौतिकी विज्ञान की वो शाखा है जिसमें हम क्या करते हैं, प्रकृति और प्राकृतिक घटनाएं जो है उनका क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं। एक और उदाहरण मैं अगर आपको देना चाहूं तो आप सबने देखा होगा कि जो आसमान है वो नीला नजर आता है, जबकि असल में वो क्या है, काला है। तो ये भी क्या है, ये एक प्राकृतिक घटना है जिसका अध्ययन जो है हम भौतिकी में ही करते हैं। इसके अलावा जैसा कि आपने लास्ट स्लाइड में समझा कि जो भौतिकी है उसमें हम क्या करते हैं, द्रव्य, ऊर्जा और उनके बीच में जो अंतरक्रियाएं होती हैं उनका अध्ययन करते हैं। क्योंकि जो पूरा का पूरा ब्रह्मांड है वो द्रव्य और ऊर्जा से ही क्या हुआ है, मिलकर बना है। अब भौतिकी के अर्थ के बाद अगर मैं बात करूं तो जैसा कि मुझे लगता है आप सब जानते ही होंगे कि भौतिकी के जनक कौन है, सर आइजैक न्यूटन। पर सर आइजैक न्यूटन आखिर भौतिकी के जनक क्यों है, इन्होंने ऐसा क्या करा है? तो देखिए, इन्होंने जो है कई रहस्यों को सुलझाया है प्रकृति के, और इसके अलावा कई महत्वपूर्ण सिद्धांत जो है इन्होंने दिए हैं। इसमें अगर मैं बात करूं सबसे पहले की, तो सबसे पहला है गति के नियम। physics के, भौतिकी के मूल आधार के तौर पर अगर मैं कहता हूं कोई काम करता है तो वो गति के नियम ही होंगे। क्योंकि क्या होता है, देखिए, अगर आपने किसी चीज पे बल लगाया तो वो वस्तु क्या है, अनंत काल तक गतिशील रहेगी जब तक कि उसके ऊपर कोई दूसरा बाह्य बल ना लग जाए। अब आप कहेंगे सर अगर मैं इस रिमोट को फेंकूं तो ये रिमोट तो रुक जाएगा, एक निश्चित दूरी से ज्यादा नहीं जा पाएगा, तो ऐसा क्यों, इसके ऊपर तो कोई बल नहीं लग रहा है। तो देखिए ऐसा नहीं है, जब हम किसी चीज को फेंकते हैं तो चाहे हवा का हो या धरती का हो, दोनों का घर्षण बल जो है उसके खिलाफ काम करता है। तो इस तरह गति के नियम जो है वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, जिनके बारे में सर आइजैक न्यूटन ने ही हमें बताया है।
इसके बाद सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत यानी यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल थ्योरी, इसके भी जनक कौन है? सर आइजैक न्यूटन ही है, जिसके तहत हम सब जानते हैं कि सभी ब्रह्मांडीय पिंड क्या होते हैं, आपस में आकर्षित होते हैं। ग्रेविटेशन जिसके कारण मैं भी क्या हूं, इस धरती से लगा हुआ हूं, उड़ नहीं पा रहा हूं। तो ये भी आइजैक न्यूटन ने ही बताया था। यहां तक कि जो ऑप्टिक्स है, प्रकाशिकी है, वो भी कहीं ना कहीं सर आइजैक न्यूटन जो है उनके ही सहयोग से आई है, क्योंकि उन्होंने ही बताया था कि सूर्य की रोशनी जो हमें सफेद दिखाई देती है वो असल में क्या है, सात रंगों से मिलकर बनी है, जिसे हम क्या कहते हैं, विबग्योर कहते हैं या फिर बेजानी भी कहते हैं। तो इस तरह से जो सर आइजैक न्यूटन है उन्होंने भौतिकी के लिए बड़ा महत्वपूर्ण योगदान जो है दिया है। अब भौतिकी के अगर मैं अध्ययन की बात करूं तो इसको अध्ययन की दृष्टि से आप प्रमुखतः आठ भागों में बांट सकते हैं, जिनमें सबसे पहला है यांत्रिकी, मैकेनिक्स, जिसके अंदर जो है हम बलों का अध्ययन करते हैं। दूसरा रहता है उष्मा, जिसमें हम थर्मोडायनेमिक्स जो है वगैरह का अध्ययन जो है करते हैं। तीसरा ध्वनि विज्ञान और चौथा प्रकाशिकी। इन दोनों को अगर मैं बात करूं तो इन्हें आप तरंग कह सकते हैं या वेव्स कह सकते हैं, जिसमें हम तरंग वाला जो नेचर होता है, प्रकृति जो होती है, उसके बारे में पढ़ते हैं, जबकि यांत्रिकी में हम जो पार्टिकल नेचर है उसके बारे में पढ़ते हैं। अब इसके बाद जो है और रहते हैं विद्युतिकी और चुंबकत्व। अब ये दोनों आपस में क्या है, जुड़े हुए हैं और कैसे ये हम अपने आने वाले सेशंस में समझेंगे। इसके अलावा दो और शाखाएं होती हैं, एक इलेक्ट्रॉनिकी और दूसरा आधुनिक भौतिकी। अब आधुनिक भौतिकी की अगर मैं बात करूं तो इसको आप तीन शाखाओं में बांट सकते हैं। एक हो जाएगा आपका एटॉमिक physics, दूसरा हो जाएगा न्यूक्लियर physics और तीसरा हो जाएगा क्वांटम physics. अब लेकिन ये तीनों जो हैं ये वैज्ञानिकों के स्तर पे क्या होते हैं, पढ़े जाते हैं और पढ़ाए जाते हैं, तो इनसे या इलेक्ट्रॉनिकी से हमारा बहुत ज्यादा वास्ता नहीं है। जो हमें सबसे ज्यादा समझना है डिटेल में है वो है यांत्रिकी, जिसमें हम बलों को समझते हैं, और उसके अलावा ध्वनि विज्ञान और प्रकाशिकी, क्योंकि यहीं से हमारे क्या होते हैं एग्जाम्स के प्रमुख क्वेश्चन जो है आते हैं। पर इसके अलावा हम उष्मा, इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म, इनको भी थोड़ा डिटेल में कवर करेंगे ताकि कोई क्वेश्चन अगर आए तो हम उसको अटेम्प्ट कर सकें। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं तो आज का जो हमारा सेशन है उसमें हम मापन व मात्रक इनको डिटेल में समझने वाले हैं। पर आप कहेंगे सर ये मापन या मात्रक होता क्या है? तो देखिए, बायोलॉजी जो है उसको हमने जब पढ़ा था तो उसमें हमने देखा था कि हम जो जैविक प्रक्रियाएं होती हैं उन पर क्या होता है, ध्यान देते हैं। जैसे अगर आप खाना पचा रहे हो तो पाचन के दौरान कौन-कौन से एंजाइम्स जो है काम करेंगे, पेप्सिन, रेनिन वगैरह। या फिर अगर आप फीलिंग्स की बात कर रहे हो तो कौन सा दिमाग का ऐसा हिस्सा है जिसके कारण जो है आपको फीलिंग्स होगी, हाइपोथैलेमस। पर जब हम physics की बात करते हैं तो यहाँ चीजें क्या हो जाती हैं, अध्ययन का तरीका जो होता है वो थोड़ा सा क्या हो जाता है, अलग हो जाता है। अगर मैं इस बात को समझाना चाहूं तो देखिए, हम कई बार कहते हैं इस वस्तु पर मैंने बल लगाया। अब मुझे बताइए, जैसे ही आप ये सुन रहे हैं बल लगाया, आपके दिमाग में सबसे पहला सवाल क्या आएगा? निश्चित तौर पे आप कहेंगे कितना बल लगाया। या फिर मैं कहूं कि मेरे ऊपर प्रकाश आ रहा है तो आप क्या कहेंगे? निश्चित तौर पे आप कहेंगे कितना प्रकाश आ रहा है। तो हमें इसके लिए किसकी आवश्यकता पड़ेगी? मापन की, मेजरमेंट की आवश्यकता पड़ेगी। और इसी मापन के लिए हम क्या लेते हैं, मात्रक लेते हैं, यूनिट लेते हैं। जैसे मैंने जो कहा उसके अनुसार बल क्या लगेगा, न्यूटन में लगेगा। जैसे आप कह लो पांच न्यूटन क्या है, बल लगा दिया है, तो ये पांच न्यूटन क्या है, मात्रक है। प्रकाश हम कैसे कहेंगे, पावर में कहेंगे कि पांच वॉट जो है क्या है, लाइट है, प्रकाश है, तो ये पांच वॉट भी क्या है, ये भी यूनिट है। इसके अलावा जैसे मुझे देखकर आप मेरी अगर हाइट का अंदाजा लगाना चाहे तो कितनी कहेंगे आप? निश्चित तौर पे आप कहेंगे लगभग एक सौ बहत्तर जो है सेंटीमीटर मेरी क्या है, लंबाई है, हाइट है। तो ये क्या है, ये जो सेंटीमीटर है ये यहां पर क्या है, यूनिट है, मा, मात्रक है। अब लेकिन एक बात बताइए मुझे, क्या मेरी हाइट जो है वो सिर्फ सेंटीमीटर में बताई जा सकती है? निश्चित तौर पे नहीं, आप इसे मीटर, किलोमीटर या काय में भी बता सकते हैं। तो मात्रक जो है उसको भी अगर हमें अच्छे समझना है तो हमें पहले किसको समझना पड़ेगा, हमें भौतिक राशि यानी फिजिकल क्वांटिटी को समझना पड़ेगा। अब आप कहेंगे सर ये फिजिकल क्वांटिटी भौतिक राशि क्या होती है? तो देखिए, जैसे अगर मैं बात करूं, अभी हमने बात करी थी बल की, तो जो न्यूटन है ये क्या है, ध्यान से देखिएगा, ये क्या है, यूनिट है। और जो बल है वो क्या है, वो भौतिक राशि है, फिजिकल क्वांटिटी है। कैसे सर, थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिए। तो देखिए, भौतिक राशियां क्या होती हैं, ये वो राशियां होती हैं जिनका क्या होता है, किसी भौतिकी परिघटना से संबंध होता है।
सर भौतिकी परिघटना से संबंध, जैसे अगर मैं बात कर रहा हूं दिन और रात की, तो मुझे बताइए दिन और रात को आप कैसे बताएंगे? निश्चित तौर पे दिन और रात को आप जो है किससे बताएंगे? समय से बताएंगे कि भाई 12 घंटे दिन रहता है, 12 घंटे रात रहती है। तो यहाँ पे समय क्या है? समय जो है ये एक क्या है, अगर मैं बात करूं तो ये एक भौतिक राशि है। और ये किसके लिए भौतिक राशि है? तो ये दिन और रात की जो भौतिकी परिघटना हो रही है, जो नेचुरल फिनोमिना हो रहा है, उसके लिए क्या है? भौतिक राशि है। अब भौतिक राशि की खास बात क्या होती है? इन्हें एक संख्या द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। निश्चित तौर पे हम दिन को कैसे व्यक्त करते हैं? दो घंटे बाद रात हो जाएगी, दो घंटे बाद दिन हो जाएगा वगैरह। या फिर जैसे अभी हमने समझा बल जो है या फिर तापमान जो है, ये क्या है? भौतिक राशियां हैं। और इनको आप क्या कर सकते हो? इनको आप जो है संख्या में मेंशन कर सकते हो, दो डिग्री तापमान या फिर दो न्यूटन बल। अब आप कहेंगे सर इस तरह तो हम हर चीज को क्या कर सकते हैं, हर चीज को संख्या में डाल सकते हैं। तो देखिए ऐसा नहीं है। अगर मैं आपसे पूछूं कि मैं कितना खुश हूं, तो क्या आप मुझे इसको मेजर करके बता सकते हैं? इसको आप संख्या में बता सकते हैं? निश्चित तौर पे नहीं। या फिर मैं आपसे कहूं कि मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड करते वक्त कितना डरा हुआ हूं, तो क्या आप इसको मेजर करके बता पाएंगे, मापन करके बता पाएंगे? निश्चित तौर पे नहीं, क्योंकि ये चीजें क्या नहीं है, ये भौतिक राशियां नहीं है। मैं समझता हूं ये बातें आपको अच्छे से स्पष्ट हो गई है। अब भौतिक राशियों की अगर मैं बात करूं तो इन्हें दिशा और परिमाण के आधार पर हमें सबसे पहले समझना है। अब ये कुछ नया नहीं है, मैं समझता हूं आप सबने बचपन में बहुत डिटेल में पढ़ा है स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी, यानी अदिश राशि और सदिश राशि। एक जिसमें कोई दिशा नहीं रहती है और दूसरा जिसमें क्या होती है, दिशा होती है। एक जिसमें सिर्फ और सिर्फ परिमाण होता है, दूसरा जिसमें परिमाण के साथ क्या होती है, दिशा होती है। सर इसका मतलब सटीक तौर पे हमें समझ नहीं आया, तो देखिए उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए दो बिंदु हैं, एक ए और दूसरा बी, और आपको ए से बी की क्या करना है, दूरी तय करना है, और आपने इस तरीके से दूरी तय करी। अब मुझे बताइए यहां पर महत्वपूर्ण क्या है? निश्चित तौर पे ए और बी से, ए से बी जाने में आपने क्या करा, पांच किलोमीटर की दूरी तय करी। अब दिशा अगर मैं पूछूंगा तो क्या उसका कोई अर्थ है? निश्चित तौर पे नहीं। पर वहीं अगर मैं ऐसा करूं कि ए लूं और फिर ये यहां बी बना दूं और एकदम सटीक जो है सीधा जाऊं और कहूं कि इस डायरेक्शन में पूरब दिशा में क्या करा गया है, तीन किलोमीटर दूरी तय की गई है। तो यहां पे मैंने क्या करा, यहां पे मैंने परिमाण यानी मैग्नीट्यूड का प्रयोग तो करा, पर परिमाण मैग्नीट्यूड के साथ यहां पर मैंने एक और चीज क्या दर्शा दी, दिशा दर्शा दी। तो इसको हम क्या बोलते हैं, वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं। ये वाला क्या है, दूरी है, और ये वाला क्या है, विस्थापन है, डिस्प्लेसमेंट है। तो इस तरह से स्केलर और वेक्टर क्वांटिटीज हम कह सकते हैं। अब आप कहेंगे सर कौन सी क्वांटिटी स्केलर होगी और कौन सी वेक्टर होगी? तो देखिए बचपन में हमने बहुत सारी क्वांटिटीज पढ़ी हैं, जैसे अभी हमने समझा दूरी और विस्थापन। अब इसके अलावा अगर आप किसी एक निश्चित रफ्तार से चल रहे हो तो वो क्या है, वो आपकी चाल है जो कि स्केलर क्वांटिटी होगी। बट अगर उसी चाल में क्या आ जाए, दिशा आ जाए, तो वो क्या हो जाएगा, वेग हो जाएगा, जिसको हम वेलोसिटी कहेंगे, वेक्टर क्वांटिटी जो है कहेंगे। उसी तरह से अगर आप जो हो पृथ्वी पर हो या चाँद पर, मुझे बताइए क्या कांस्टेंट रहेगा? आपका जो मास है, द्रव्यमान है, कांस्टेंट रहेगा। पर क्योंकि अगर हम बात करें चाँद की, तो उसका गुरुत्वाकर्षण जो है पृथ्वी से कम है, तो वहाँ पे आपका वजन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। क्योंकि जो वजन है वो किस तरफ लगता है, वो एक निश्चित दिशा में जैसे नीचे की ओर लगता है, तो जो भार है वो क्या हो जाएगा, वो वेक्टर क्वांटिटी हो जाएगा। इसी तरह से अगर हम बात करते हैं दाब की और बल की, देखिए बल काफी ज्यादा एग्जाम्स में पूछा जाता है तो पता होना चाहिए। बल क्या होता है, हमेशा हम कैसे बताते हैं बल, कि मैंने थोड़ा बल लगाया, तो बल एक निश्चित दिशा में होता है, इसलिए बल को हम क्या बोलते हैं, वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं। पर वहीं अगर हम दाब की बात करें तो दाब जो है वो स्केलर क्वांटिटी है। अब आप कहेंगे सर प्रेशर भी तो एक निश्चित दिशा में लगाया जाएगा, तो फिर स्केलर कैसे? तो देखिए जैसे मान लीजिए आप एक गुब्बारे में हवा भर रहे हैं, तो मुझे बताइए गुब्बारे में जब हवा भरेगी तो प्रेशर कहाँ आएगा? निश्चित तौर पे गुब्बारे के अंदर उसकी जो सतह है उस पे चारों तरफ से प्रेशर आएगा। तो दाब में क्या होता है, जब हम हवा डालते हैं तो सभी तरफ प्रेशर आता है, इसके कारण दाब को हम क्या बोलते हैं, स्केलर क्वांटिटी बोलते हैं। दाब की ही तरह कार्य, ऊर्जा, शक्ति, ये भी क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। अब आप कहोगे सर कार्य, कार्य जो है वो तो फोर्स लगाने पर ही होता है। हम आगे के सेशंस में वर्क, एनर्जी, पावर इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो देखिए कार्य जो है निश्चित तौर पे फोर्स लगाने पर होता है, पर कार्य की अगर मैं बात करूँ physics की इलेवन ट्वेल्थ की जो भाषा है उसको ना प्रयोग में लाते हुए, तो देखिए होता क्या है, जैसे मान लीजिए मैं चल रहा हूँ, तो मुझे बताइए मेरा कार्य कितना है। निश्चित तौर पे आप कहेंगे शून्य, क्योंकि आपने बचपन में किताबों में पढ़ा है कि जब हम चलते हैं तो गुरुत्व जो है वो हमारे ऊपर कोई बल नहीं लगाता है, क्योंकि गुरुत्व जो है वो किधर है, नीचे की तरफ है। आप चल किधर रहे हो, इधर रहे हो, दोनों के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री है, तो यहाँ पे वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो। पर ऐसा नहीं है। अगर मैं आपको कहूँ कि गुरुत्व की जगह आप जो है जब आप चल रहे हो तो जो फ्रिक्शन है उसके लिए आप बताओ कार्य जो है कितना है, ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव वर्क हो जाएगा। तो कार्य क्योंकि सापेक्ष होता है तो आप इसकी एक निश्चित दिशा जो है नहीं बता सकते, इसलिए कार्य, ऊर्जा, शक्ति ये सब किसमें आएँगे, स्केलर में आएँगे, याद रख लीजिए।
इसके अलावा आयतन, घनत्व, समय, ये तो हम समझ ही सकते हैं कि इनकी कोई दिशा नहीं होती है। या फिर जैसे मान लीजिए मुझे गर्मी लग रही है, तो गर्मी में मैं ये नहीं कहूँगा मुझे किस दिशा में गर्मी लग रही है, तो ताप या उष्मा ये भी क्या हो जाएंगे, ये भी जो है स्केलर क्वांटिटी हो जाएंगे। आवृत्ति, फ्रीक्वेंसी, आवेश, चार्ज, विद्युत धारा यानी इलेक्ट्रिक करंट, ये भी स्केलर क्वांटिटी ही कहलाएंगी। करंट की अगर मैं बात करूं तो आप कहेंगे सर करंट तो दिशा में रहता है, तो बिल्कुल आप सही समझ रहे हैं, करंट एक दिशा में ट्रेवल करता है, लेकिन अगर आप जो है वो पाइप को क्या करो, थोड़ा सा मोड़ दो, तो करंट भी क्या करेगा, उसके साथ में मुड़ के चलने लग जाएगा। तो इसलिए हम करंट को किस में डालते हैं, स्केलर में डालते हैं। मैं ग्यारहवीं बारहवीं की परिभाषाएं जो हैं उनके प्रयोग से थोड़ा बच रहा हूं, ताकि आपको कॉम्पिटिटिव के तरीके से अच्छे से जो परिभाषाएं हैं वो याद हो जाएं और आपसे जब क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसका सटीक जवाब जो है दे पाए। अब विद्युत धारा और विभव यानी पोटेंशियल, ये क्या है, स्केलर है। लेकिन उसी के विपरीत जो विद्युत क्षेत्र है यानी इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड, ये क्या हो जाएंगे, वेक्टर क्वांटिटीज जो है हो जाएंगे। और बल की साथ में ही बलाघूर्ण, त्वरण यानी एक्सेलरेशन, संवेग, मोमेंटम, आवेग, इंपल्स, इनको हम अपने न्यूटन लॉज ऑफ मोशन वाले सेशन में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो ये भी क्या हो जाएंगी, वेक्टर क्वांटिटीज जो है हो जाएंगी। तो ये सब क्वांटिटीज एग्जाम में पूछी जाती हैं, इसलिए स्केलर और वेक्टर आप अच्छे से क्लियर कर लीजिए। अब इसके बाद मैं समझता हूं मापन क्या होता है, अब ये आप काफी अच्छे से समझ सकते हैं। तो देखिए, भौतिक राशियों का अगर हम एक निश्चित मानक से तुलनात्मक अध्ययन करते हैं तो उसको हम क्या कहेंगे, मापन कहेंगे। सर कुछ समझ नहीं आया। तो देखिए भौतिक राशि क्या हो जाएगी, जैसे मैं, मेरी लंबाई क्या हो जाएगी, ये एक क्या है, भौतिक राशि है, फिजिकल क्वांटिटी है। अब मुझे बताइए आप कैसे मेजर करेंगे। निश्चित तौर पे आप कहेंगे आप मुझे इंच में मेजर कर सकते हैं, आप मुझे यार्ड में, गज में मेजर कर सकते हैं, या फिर आप मुझे मीटर में, फुट में भी क्या कर सकते हैं, मेरा मापन कर सकते हैं। तो आप कौन सा मात्रक ले रहे हैं जिससे तुलना करके आप मेरी जो ऊंचाई है, लंबाई है, उसका आकलन करेंगे, इसको हम क्या बोलते हैं, मापन बोलते हैं, मेजरमेंट बोलते हैं। एक बार आप चाहें तो इसको थोड़ा सा रिवर्स करके वापस से सुन सकते हैं, आपको ये बात अच्छे से समझ में आ जाएगी। अब मापन जो है, जैसा कि आपने समझा, ये किससे होता है, ये एक निश्चित मानक से क्या होता है, तुलनात्मक अध्ययन से होता है। अब आप कहेंगे सर मात्रक क्या होता है, तो मात्रक जो है वो यही बात हो जाएगी, किसी भौतिक राशि को जब हमें मापना होता है, जैसे मेरी लंबाई को जब मापना होता है, तो आप एक मानक का क्या करते हैं, चुनाव करते हैं, और उस चुनाव के करने के बाद आप उससे क्या करते हैं, तुलना करते हैं, और इसी को आप क्या कहते हैं, मात्रक यानी यूनिट कहते हैं। आसान भाषा में अगर मैं आपको एक्सप्लेन करूं तो देखिए, जैसे मेरी लंबाई है, अब मेरी लंबाई को आप फुट में भी निकाल सकते हैं, सेंटीमीटर में भी निकाल सकते हैं, मीटर में भी निकाल सकते हैं। अब ये इस बात पे निर्भर करेगा कि आप यूनिट की कौन सी प्रणाली, कौन सा सिस्टम जो है वो लेकर काम कर रहे हैं। मैं समझता हूं आप सबने पढ़ा होगा किताबों में कि तीन यूनिट चलती हैं मेन तौर पे सिस्टम्स में, एक एफपीएस, दूसरा सीजीएस और तीसरा एमकेएस। नाम से ही क्लियर है, एफपीएस यानी फुट, पाउंड और सेकंड। भौतिक राशियों में जो सबसे ज्यादा प्रचलित भौतिक राशियां हैं वो है लेंथ, लेंथ के अलावा मास, द्रव्यमान और टाइम यानी कि समय। सीजीएस में सेंटीमीटर, ग्राम और सेकंड, एमकेएस में मीटर, किलोग्राम और सेकंड। अब इनकी अगर मैं बात करूं तो जो एफपीएस है वो क्या है, वो ब्रिटिश पद्धति पर काम करता है, और जो सीजीएस है वो उसकी अगर मैं बात करूं तो वो फ्रेंच पद्धति पर काम करता है, और जो एमकेएस है वो वैज्ञानिकों द्वारा बहुत ज्यादा प्रयोग जो है किया जाता है। तो इससे आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग क्या होता है, सिस्टम्स का प्रयोग जो है किया जाता है। अब निश्चित तौर पे जब ऐसा होगा तो इससे क्या होगा, बहुत ज्यादा त्रुटि की संभावनाएं जो हैं बढ़ जाएंगी। अब इसी को खत्म करने के लिए क्या करा गया, ऐसा ही यूनिट जो है उसको स्टार्ट करा गया जिसको हम सिस्टमा इंटरनेशनल भी कहते हैं। 1960s के अराउंड जो है ये लाया गया, जिसको हम क्या कहते हैं, जो एमकेएस है जो हमने अभी देखा, मीटर, किलोग्राम और सेकंड, इसका ये क्या है, सुधरा रूप है। अब आप कहेंगे सर सुधरा रूप क्यों कहा जा रहा है इसको, तो देखिए जो हमने तीन units देखी, कौन-कौन सी, लंबाई हो गई, इसके अलावा हमारा मास यानी द्रव्यमान हो गया और समय हो गया। तो इन्हीं के साथ में यहां क्या करा गया, चार और क्वांटिटीज जो हैं फंडामेंटल क्वांटिटीज यानी मूल राशियों, बेस राशियों के तौर पे जोड़ दी गई। इसके अलावा इस सिस्टम में क्या करा गया, दो क्वांटिटीज बनाई गई जिन्हें हम सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज यानी पूरक राशियां कहते हैं, और इसके अलावा एक थर्ड कैटेगरी बनाई गई जिसमें व्युत्पन्न राशियां यानी डिराइव्ड क्वांटिटीज जो है रखी गई है। अब इनको अगर मैं समझने की बात करूं तो सबसे पहले क्या है, मूल राशियां। अब ये मूल राशियां कौन-कौन सी हैं, तो देखिए तीन तो वही हो गई जो आपने एमकेएस में समझी, आपकी एक लंबाई हो जाएगी, द्रव्यमान हो जाएगा, समय हो जाएगा। इन तीन के अलावा दो और आपकी यहाँ पे आ जाएंगी, एक तापमान और दूसरी विद्युत धारा, पांच हो गई, और दो और आएंगी, ध्यान से सुनिएगा, ज्योति तीव्रता और पदार्थ की मात्रा, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस और ल्यूमिनस इंटेंसिटी। इनको मिलाकर ये सात राशियां जो हैं कर दी गई। अब इन्हें क्या कहा जाता है, फंडामेंटल या फिर बेस क्वांटिटीज। अब इन्हें फंडामेंटल या बेस क्वांटिटीज क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये क्या है, शुरुआती हैं, ये आधार है और इनका कोई फॉर्मूला नहीं है। मतलब सर, तो जैसी अगर मैं बात करूं लंबाई की, तो मुझे बताइए आप लंबाई को किससे डिनोट करते हैं? निश्चित तौर पे आप उदाहरण देंगे मीटर से। अब मुझे बताइए क्या लंबाई का कोई फॉर्मूला होता है? तो निश्चित तौर पर नहीं होता है।
अब लेकिन अगर मैं बात करूं किसकी, क्षेत्रफल की, एरिया की, तो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? तो अलग-अलग शेपों में आप देखेंगे अलग-अलग फॉर्मूले होते हैं। जैसे अगर किसी रेक्टेंगल की बात करेंगे तो लंबाई गुणा चौड़ाई जो है फॉर्मूला हो जाएगा, या फिर आप अगर आयतन की बात करेंगे तो वहां पे क्या होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई हो जाएगा। तो ऐसा इसलिए कि ये राशि क्या है, ये व्युत्पन्न राशि है, जो क्या करा गया है, जो एक मूल राशि जो है लंबाई से क्या करी गई है, उत्पन्न करी गई है। तो मूल राशियां जैसा कि मैंने कहा वो राशियां होती हैं जिनका कोई फॉर्मूला नहीं होता है, जो अपने आप में क्या होती हैं, शुरुआती होती है, आधार होती हैं। और याद कर लीजिए ऐसी कितनी राशियां मानी गई हैं, तो ऐसी राशियां जो है सात मानी गई हैं। अब इसके अलावा दो राशियां क्या करी गई है, पूरक बनाई गई है। अब पूरक का मतलब क्या होगा, तो देखिए जो मूल राशियों के पूरक के तौर पे कार्य करेंगी उन्हें हम क्या कहेंगे, पूरक राशि कहेंगे। इसमें दो आती हैं, एक आपका रेडियन हो गया, दूसरा स्टेरेडियन हो गया। अब घबराइए मत, इनको भी हम क्या होता है आज के सेशन में समझेंगे। रेडियन को हम समतल कोण यानी प्लेन एंगल और स्टेरेडियन को हम सॉलिड एंगल यानी कि अगर मैं बात करूं तो घन कोण जो है कहते हैं। अब इसके अलावा तीसरी क्या रखी गई, व्युत्पन्न राशियां यानी डिराइव्ड क्वांटिटीज, जिसमें उदाहरण के लिए हम क्षेत्रफल या आयतन कह सकते हैं। अब इनकी संख्या क्या होगी, तो इनकी संख्या बहुत ज्यादा होगी, क्योंकि जो मूल राशियां हैं उनसे क्या करी गई है, आवश्यकता अनुसार जो है ये निकालकर बनाई गई है। अब देखिए मूल राशियों को, तो जैसा कि आप समझ रहे हैं बेसिकली लंबाई जो है उसके लिए यूनिट क्या ली गई है, मीटर। द्रव्यमान के लिए क्या ली गई है, किलोग्राम। समय के लिए क्या ली गई है, सेकंड। अब इन तीनों के अलावा जो कि एमकेएस में भी आपने देखी थी, यहां पर चार राशियां और हैं। एक क्या है, इलेक्ट्रिक करंट यानी विद्युत धारा, जिसकी यूनिट, जिसका मात्रक क्या है, एम्पियर। ये याद रखिएगा, विद्युत धारा के सेशंस में हम और डिटेल में इसको समझेंगे। पांचवी क्या है, टेम्परेचर, तापमान। अब ध्यान से सुनिएगा, टेम्परेचर तापमान की यूनिट हमें क्या लगता है, एसआई यूनिट क्या होगी, डिग्री सेल्सियस होगी, तो ऐसा नहीं है। इसकी एसआई यूनिट क्या है, केल्विन है, जिसको हम के से डिनोट करते हैं। अब केल्विन क्यों, मुझे लगता है आपने हो सकता है अपनी जूनियर क्लासेस में सुना हो परम शून्य ताप, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर, जिसको हम क्या कहते हैं, जीरो केल्विन, जो कि होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर। ये वो टेम्परेचर होता है जिस पर जो पार्टिकल्स हैं उनका जो मोशन है वो लगभग रुक सा जाता है और वो सिर्फ क्या करते हैं, वाइब्रेट करते हैं। अगर इस कमरे का तापमान माइनस टू सेवेंटी थ्री हो जाए तो मेरे अंदर की जो एनर्जी है वो ना के बराबर हो जाएगी और मैं मोशन करना करीब करीब क्या कर दूंगा, बंद कर दूंगा। तो ये जो शुरुआती टेम्परेचर है इसको क्या बोला जाता है केल्विन में, जीरो केल्विन। तो इसी को हमने क्या लिया है, अपनी जो टेम्परेचर है उसकी एसआई यूनिट के तौर पे लिया है। इसके अलावा दो और units यहां पे डाली गई हैं जिनके अगर मैं बात करूं फिजिकल क्वांटिटीज, भौतिक राशियां क्या हैं, तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी और amount of substance. Luminous intensity को आप जो है ज्योति तीव्रता कह सकते हैं। अब ज्योति मतलब तो मैं समझता हूं आप समझ ही रहे हैं, प्रकाश, और तीव्र मतलब जैसे मैं अगर मान लीजिए बहुत ही गुस्से से बोल रहा हूं तो मैं क्या हूं, बहुत तीव्रता से बोल रहा हूं, एक समझने वाली भाषा की बात कर रहा हूं। और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस यानी कि पदार्थ की मात्रा। अब हम इन दोनों को समझते हैं और इन्हीं के साथ में हम किसको समझ लेंगे, जो हमारी पूरक राशियां हैं इनको भी हम समझ लेंगे, जिनके नाम अभी मैंने आपको बताए, रेडियन और स्टेरेडियन। तो पहले समझते हैं अमाउंट ऑफ सब्सटेंस यानी कि पदार्थ की मात्रा को। अब इसको समझने के लिए मुझे बताइए, आप किसी दुकान पे जाते हैं तो आप क्या कहते हैं? बिल्कुल आप जो है कुछ खरीदते वक्त कहते हैं मुझे भैया पांच किलो चावल दे देना। क्या आपने कभी दुकान पर जाते वक्त उनसे कहा है कि भैया मुझे जो है आप पांच मोल चावल दे दो? निश्चित तौर पे नहीं। अगर आपने दुकानदार को कह दिया पांच मोल चावल दे देना तो दुकानदार क्या हो जाएगा, घबरा जाएगा। पर ऐसा क्यों? ये भी तो मापन की क्या है, भौतिक राशि है, जो अगर हम बात करें फंडामेंटल क्वांटिटीज में आ रही है। तो ऐसा इसलिए कि ये राशि जो है ये केमिस्ट्री गाइस जो है बहुत ज्यादा प्रयोग करते हैं, इसका हमारे जो दैनिक जीवन है उसमें बहुत ज्यादा प्रयोग नहीं है। अब आप कहेंगे सर इसका प्रयोग क्या है, तो इसके प्रयोग की अगर मैं बात करूं तो देखिए यहां पे क्या रखा है, यहां पर कार्बन रखा है। अब मुझे बताइए इस कार्बन को देखकर क्या आप बता सकते हैं कि इस 12 ग्राम कार्बन में कितने एटम्स हैं? निश्चित तौर पे आप जो है ये नहीं बता पाएंगे। तो इसी के लिए क्या होता है, प्रयोग किया जाता है किसका, मोल का। और मोल कॉन्सेप्ट क्या करता है, किसी भी चीज का जो वेट होता है, वजन होता है, उसकी मदद से उसमें कितने एटम्स है ये काउंट करने का काम करता है। यानी अगर मैं इसको और समझाना चाहूं तो इसमें क्या होता है, 12 ग्राम जो कार्बन है उसका वजन जो है उसमें जो है क्या कहते हैं, कितने एटम्स बताए गए हैं, तो 6.022 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स जो है बताए गए हैं, जिसे हम केमिस्ट्री की भाषा में क्या कहते हैं, एवागैड्रो नंबर भी कहते हैं। ठीक है, अब इसी को हम क्या कहते हैं, वन मोल कहते हैं। पर आप कहेंगे सर ये बात कुछ हमें आज तक समझ नहीं आई, तो इसको एक बहुत ही आसान भाषा में मैं आपको समझाता हूं।
मान लीजिए आप एक सेवफल जो है खरीदने जा रहे हैं या फिर आप केला खरीदने जा रहे हैं, तो केले आप कैसे खरीदते हैं? निश्चित तौर पे केले आप जो है दर्जन से खरीदते हैं। अब आपने जो है क्या करेंगे, बारह केले जो है खरीदे। उसी तरह से मान लीजिए आप जो है जो सेवफल है वो भी क्या कर रहे हो, दर्जन से खरीद रहे हो, और आपने जो है बारह सेवफल जो है खरीदे हैं। अब मुझे बताइए इनकी संख्या जो है समान है किसकी तरह, इनके एटम्स की तरह, पर क्या इनका वजन भी समान होगा? निश्चित तौर पे नहीं, क्योंकि यहाँ पर दोनों जगहों पे अगर मैं बात करूँ, एक केले का जो वजन है और एक सेवफल का जो वजन है, दोनों में क्या होगा, अंतर होगा। तो उसी तरह से एल्यूमिनियम की और कॉपर की अगर मैं बात करूँगा तो उनके भी जो एटम्स के वजन है उसमें क्या होगा, अंतर होगा। पर अगर मैं ऐसा मान लूँ कि दुनिया के सारे केलों का वजन क्या है, बराबर है, और दुनिया के सारे सेवफल का वजन क्या है, बराबर है, तो मुझे बताइए कुछ कैलकुलेशन में मदद हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि कॉपर और एल्यूमिनियम की जब हम बात करते हैं तो उनके सारे एटम्स का वजन क्या होता है, बराबर होता है। आइसोटोप आइसोबार वाली बातें अब अभी हम इग्नोर कर रहे हैं। अब ये कैलकुलेशन में कैसे हेल्प करेगा समझेगा। जैसे मान लीजिए आपने क्या करा, बारह केले जो है ले लिए। अब बारह केलों का वजन जो है आपको पता है कितना है भाई, एक किलो है। अब मैं आपको जो है नहीं बता रहा हूँ कि कितने केले रखे हैं, पर मैंने आपको बता दिया कि वजन कितना है, दो किलो है। तो मुझे बताइए आप यहाँ पर निकाल सकते हैं कि नहीं केलों की संख्या? निश्चित तौर पे आप केलों की संख्या बता देंगे कितनी है, चौबीस केले। बस यही कॉन्सेप्ट जो है केमिस्ट्री में क्या करा जाता है, लगाया जाता है, जिससे एटम्स की संख्या जो है वो निकाल ली जाती है। कैसे? जैसे अगर मैं बात करूँ एवीजे नंबर, एवोगैड्रो नंबर आपने ले लिया और उससे आपने जो है कार्बन जो है सपोज पकड़ा। अब एवोगैड्रो नंबर से आपने देखा 12 ग्राम जो कार्बन है उसका एटम्स के नंबर क्या रहता है, एवोगैड्रो नंबर रहता है 6.02 इंटू टेन की पावर 23। अब लेकिन अगर 12 की जगह आपने क्या कर दिया, 36 ग्राम कर दिया, तो निश्चित तौर पे यहाँ एटम्स की संख्या क्या हो जाएगी, जो एवोगैड्रो नंबर है उसका तीन गुना हो जाएगी। और जो एवोगैड्रो नंबर है या फिर 12 ग्राम है, ये क्या है, ये एक मोल, एक मोल कार्बन का क्या है, वजन है। और वहीं 36 ग्राम या फिर तीन गुना एवोगैड्रो नंबर, ये क्या है, एक मोल कार्बन जो है उसके भीतर जो वजन है और उसके भीतर जो एटम्स की संख्या है वो है। तो इस तरह से मोल कॉन्सेप्ट क्या करता है, वजन की सहायता से एटम्स की संख्या जो है वो निकालने में हमारी मदद करता है। अब इसके बाद अगला है ल्यूमिनस इंटेंसिटी यानी ज्योति तीव्रता, जिसकी यूनिट की मात्रक की अगर मैं बात करूँ तो याद कर लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट है कैंडेला। अब इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसके लिए पहले आपको प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल जो कि पूरक राशियाँ हैं वो समझनी पड़ेगी।
अब प्लेन एंगल क्या होता है? तो देखिए प्लेन एंगल होता है रेडियन। इसे हम मैथ्स में ज्यादा डिटेल में पढ़ते हैं, तो अभी के लिए तो हम सिर्फ बेसिक्स क्लियर कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपने एक सर्कल लिया, वृत्त लिया, जिसका रेडियस कितना है आर, और आपने क्या करा, आपने उस पे जो आर्क है, जो चाप है, उसकी भी लंबाई कितनी ले ली, आर। अब निश्चित तौर पे इसकी लंबाई कितनी होगी, रेडियस जितनी, त्रिज्या जितनी, कितनी होगी, आर। अब ऐसे में क्या होगा, एक एंगल बनेगा। अब ये क्या बन गया, एक एंगल बन गया। तो इस एंगल की अगर मैं बात करूं वैल्यू की, तो ये कितना होगा, ये एक रेडियन के बराबर जो है होगा। अब इसको गणित की भाषा में अगर मैं बताना चाहूं तो आप ऐसे कह सकते हैं कि पूरे की परिधि कितनी होती है, तो निश्चित तौर पे इसको हम सरकमफ्रेंस के कहते हैं टू पाई आर. डिग्री में ये कितना हो जाएगा, 360 डिग्री। पाई रेडियन कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। तो एक रेडियन कितना हो जाएगा, 180 बटा पाई डिग्री। पर ये सब बातें जो है ये मैथ्स में ज्यादा डिटेल में आपको काम आएगी। अभी तो हमें समझना ये पूरक राशियां जो है ये कैसे होती हैं। तो देखिए पूरक राशियां जो है ये कही जाती हैं किसके आधार पे, स्टेरेडियन के आधार पे आप कह सकते हैं, क्योंकि उससे आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो इसमें आप मान लीजिए कि एक क्या है, स्पीयर है, गोला है। अब ये स्पीयर जो गोला है ये कैसा है, थ्री डी है। जो रेडियन वाला था ये कैसा था, टू डी था, पर ये स्पीयर गोला कैसा है, थ्री डी है। अब इसके सेंटर में क्या है, एक लाइट है। अब ये बल्ब जो है जल रहा है या कैंडल जो है जल रही है, और इससे पूरा गोले में क्या हो रहा है, प्रकाश हो रहा है। अब जो इस गोले की सतह है उसमें आप क्या ले लो, एक क्षेत्रफल ले लो। ये क्षेत्रफल कितना होगा, आर स्क्वायर. अब निश्चित तौर पे इस गोले की आर स्क्वायर होगा से मतलब आपको लेना आर स्क्वायर है। अब इसकी त्रिज्या कितनी होगी, निश्चित तौर पे इसकी त्रिज्या होगी आर, तो ये भी आर, ये भी आर। पर यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे एक फर्क बना। यहाँ पे क्या बना था, त्रिभुज सरीका बना था, पर यहाँ पे ये त्रिभुज जैसा नहीं बनेगा, यहाँ पे ये किसके जैसा बनेगा, तो यहाँ पे ये कोन के जैसा बनेगा। ठीक है, अब ये जो कोन है, इस कोन में अगर मैं बात करूं तो एक थ्री डी एंगल बन जाएगा। कोन मतलब जो अगर हम हैप्पी बर्थडे कैप पहनते हैं वो क्या है, एक प्रकार का कोन है। तो उसमें ये जो एंगल बन जाएगा गोल गोल, इस एंगल को हम क्या कहते हैं, सॉलिड एंगल कहते हैं। और इसकी वैल्यू जो है, अगर आपने आर स्क्वायर एरिया लिया है और त्रिज्या ये आर है, तो फिर उसमें क्या होगा, इसकी वैल्यू क्या होगी, वन स्टेरेडियन होगी। अब आप कहेंगे सर बहुत ही अगर हम बात करें तो मैथमेटिकल बातें हो गई, इसका हमें physics में क्या प्रयोग आएगा? तो इसके लिए मैं आपको ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ज्योति तीव्रता बताता हूं, तब आपको समझ में आएगा कि ये ल्यूमिनस इंटेंसिटी की पूरक राशि के तौर पर कैसे काम कर रहा है स्टेरेडियन। ठीक है, तो पहले मुझे एक बात बताइए, आपके सामने एक स्लाइड है, इस स्लाइड को देखकर बताइए कि जो रोशनी है वो कौन ज्यादा देगा, बल्ब ज्यादा देगा या फिर कैंडल ज्यादा देगी? निश्चित तौर पे आप कहेंगे कि जो बल्ब है उसमें प्रकाश जो है क्या होगा, ज्यादा आएगा। अब ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए कि जो बल्ब है उसका जो फ्लक्स है वो क्या होगा, ज्यादा होगा, बल्ब में से एनर्जी जो है ज्यादा निकलेगी। अब इस बात को याद रखते हुए एक बात और बताइए मुझे, मान लीजिए कैंडल जल रही है तो इस कैंडल के कौन से वाले हिस्से में रोशनी ज्यादा आएगी, ये पास वाले हिस्से में ज्यादा आएगी या फिर ये जो दूर वाला हिस्सा है इसमें ज्यादा आएगी? तो निश्चित तौर पे आप कहेंगे कि ये जो पास वाला हिस्सा मैंने ड्रॉ किया है इसमें क्या होगी, ज्यादा रोशनी आएगी। तो ऐसा क्यों? ध्यान से सुनिएगा, अगली स्लाइड देखते ही आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। क्योंकि यहां पे सॉलिड एंगल क्या हो रहा है, ज्यादा बन रहा है, किसमें, किताब के नजदीक में। और जब हम दूर की बात करते हैं तो वहां पे सॉलिड एंगल क्या हो रहा है, कम बन रहा है। सर कुछ समझ नहीं आ रहा, देखिए जरा, जैसे कैंडल से क्या होता है, फ्लक्स निकलता है। अब याद कीजिए वो स्टेरेडियन वाला डायग्राम, लाइट का क्या है, बीच में एक सोर्स है। अब लाइट जो होती है वो क्या होती है, सब तरफ निकलती है, तो लाइट अपने आसपास क्या करती है, प्रकाश का गोला बना लेती है। अब ये जो प्रकाश का गोला है इससे क्या निकलता है, फ्लक्स निकलता है। तो बल्ब का फ्लक्स क्या होता है, ज्यादा होता है, तो निश्चित तौर पर उसका प्रकाश क्या होगा, ज्यादा होगा। अब लेकिन ये फ्लक्स क्या करता है, देखिए ध्यान से, अब ये सतह पर जैसा कि हमने देखा था स्टेरिडियन में, ये सतह पर क्या करता है, प्रकाश जो है देता है, जिससे क्या होता है, हमें देखने पर क्या होती है, कोई चीज जो है ज्यादा या कम उजाले वाली नजर आती है। अब कोई चीज हमें ज्यादा उजाले वाली नजर आएगी या कम उजली नजर आएगी, ये किस बात पर निर्भर है, ये फ्लक्स के अलावा दूसरा इस बात पर निर्भर है कि जो सॉलिड एंगल है वो क्या बन रहा है। अगर जैसे हम बात करें सॉलिड एंगल का मतलब, जैसे देखिए अगर सॉलिड एंगल जो है अगर पास में है तो क्या होगा, बड़ा बनेगा। सॉलिड एंगल जब बड़ा बनेगा तो एरिया में क्या होगा, फ्लक्स जो है ज्यादा होगा, और किसी निश्चित एरिया में जब फ्लक्स ज्यादा होगा तो उससे प्रकाश भी क्या होगा, ज्यादा होगा। पर अगर कोई चीज दूर है तो दूर होने की स्थिति में क्या होगा, इधर देखिए जो पर मीटर स्क्वायर एरिया में जो फ्लक्स होगा वो क्या होगा, कम होगा, सॉलिड एंगल क्या होगा, कम होगा। तो ये लुमिनस इंटेंसिटी जो है हम कह सकते हैं ये दो चीजों पर निर्भर करेगी, पहला फ्लक्स कितना है और दूसरा जो सॉलिड एंगल है वो कितना बन रहा है। मैं समझता हूं ये बात आपको अब अच्छे से स्पष्ट जो है हो गई होगी। इसके अगर मैं प्रैक्टिकल उदाहरण की बात करूं तो क्रिकेट पिच पे आपने देखा होगा शाम के समय अंपायर के हाथ में एक उपकरण नजर आता है। कमेंट करके बताइएगा कि ये उपकरण कौन सा है। इस उपकरण से क्या होता है, अंपायर चेक करते हैं कि ल्यूमिनस इंटेंसिटी कितनी है। अगर ल्यूमिनस इंटेंसिटी एक निश्चित मानक से कम होती है तो उस स्थिति में क्या होता है, मैच रद्द कर दिया जाता है ताकि जो क्रिकेटर्स हैं उनकी सेहत को किसी प्रकार का कोई नुकसान जो है ना हो। मैं समझता हूं ल्यूमिनस इंटेंसिटी भी आपको अब बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब इसी के साथ मैं समझता हूं सारी की सारी जो फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं और जो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज हैं वो आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब इसके बाद जैसा कि हमने समझा था, तीसरा होता है डिराइव्ड क्वांटिटीज यानी व्युत्पन्न राशियां। अब ये संख्या में कई होती हैं तो इनमें हम सारी की सारी व्युत्पन्न राशियों को नहीं समझ सकते, पर कुछ उदाहरण अगर मैं देना चाहूं तो ये हो जाएंगी विस्थापन, क्षेत्रफल, आयतन, चाल, वेग, त्वरण, बल, ऊर्जा, घनत्व, बलाघूर्ण, शक्ति, कार्य, संवेग और दाब। ये सब जो है व्युत्पन्न राशियां जो है कहलाएंगी। और भी ऐसी कई सारी होती हैं। अब इनके अलावा अगर मैं बात करूं तो लंबाई और दूरी के कुछ मात्रक जो है एग्जाम्स में काफी पूछे जाते हैं, तो उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे बेसिकली ये तो आप जानते ही होंगे कि एक किलोमीटर बराबर क्या होता है, हजार मीटर होता है। अब लेकिन सवाल जो है एग्जाम में आ सकता है कि एक मील बराबर कितना होता है, तो देखिए एक मील जो है वो 1.6 के किलोमीटर के लगभग जो है होता है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि एक मील एक किलोमीटर से क्या होगा, थोड़ा बड़ा होगा। अगर हम बात करें अमेरिका की तो वहां पर किलोमीटर से ज्यादा मील जो है प्रचलित रहता है। अब इसी के अलावा अगर हम पानी की बात करें तो पानी में क्या होता है, जो दूरी होती है वो नाविक मील या फिर हम कह सकते हैं नॉटिकल माइल्स जो है उसमें नापी जाती है, जिसको हम 1.852 किलोमीटर कह सकते हैं। अब आप कहेंगे सर ऐसा क्यों? तो देखिए ऐसा जो है आप ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ सकते हैं। ज्योग्राफी में अगर मैं इतने एरिया की बात करूं तो मुझे बताइए इतने एरिया में कितने लैटिट्यूड आएंगे। निश्चित तौर पे आप कहेंगे सर 90 डिग्री है तो इसमें क्या होगा, 90 लाइंस जो है आ जाएंगी, यानी कि 90 लैटिट्यूड जो है यहां पर आ जाएंगे। अक्षांश देशांश की बात कर रहा हूं मैं। अब 90 लैटिट्यूड्स में अगर हम बात करें तो ये कितना है, 90 डिग्री है। अब एक डिग्री लैटिट्यूड जो है उसकी वैल्यू कितनी होती है, तो अगर आप जो है ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो लगभग 110 किलोमीटर जो होती है। अब इसमें क्या होता है, एक जो डिग्री होता है उससे छोटी यूनिट होती है एक मिनट। तो एक डिग्री जो है इसे आप कितने मिनट में बांट सकते हो, 60 मिनट्स में इसको आप जो है बांट सकते हो। तो एक मिनट की मुझे बताइए वैल्यू कितनी होगी। निश्चित तौर पे 110 किलोमीटर में आपको क्या करना पड़ेगा, 60 से भाग देना पड़ेगा। और इस वैल्यू को जब आप निकालेंगे तो ये कितनी आएगी, 1.852 किलोमीटर जो है आएगी। ये देखिए आपको अगर दिख नहीं रहा हो तो मैं पेन से मार्क कर देता हूं। ये एरिया जो है ये क्या है, ये 1 मिनट है, ठीक है।
और इसकी वैल्यू कितनी है, यहाँ पर इस लंबाई की वैल्यू कितनी है, ये अठारह सौ बावन मीटर है, यानी 1.852 किलोमीटर है, ठीक है। तो नाविक मील भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। इसके बाद अगला जो एक इंपॉर्टेंट रहता है वो है खगोलीय इकाई, यानी कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, जिसको हम लगभग 15 करोड़ किलोमीटर कह सकते हैं या फिर 1.495 इंटू टेन की पावर 11 मीटर जो है कह सकते हैं। पर सर ये एयू क्यों बनाया गया? तो देखिए, अगर मैं सूरज की और धरती के बीच की दूरी बताना चाहूं तो ये 15 करोड़ किलोमीटर के लगभग है, पर इसको याद रखना अपने आप में क्या है, एक मुश्किल टास्क है। और वहीं अगर मैं मार्स और दूसरे प्लैनेट्स की भी बात करने लग जाऊं तो ये कार्य जो है और मुश्किल हो जाएगा। तो इस मुश्किल को आसान बनाने के लिए हमने क्या करा, सूरज और पृथ्वी के बीच की जो दूरी है उसको एक मात्रक मान लिया एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ठीक है। और उसी तरह से हमने मार्स की और सूरज के बीच की दूरी कितनी मान ली, 1.52 एस्ट्रोनॉमिकल units. तो सारे जो प्लैनेट्स हैं और जो पृथ्वी है उसके बीच की दूरी निकालना इससे हमारे लिए बहुत क्या हो गया, आसान हो गया। इसके अलावा इससे भी बड़ी यूनिट रहती है प्रकाश वर्ष। अब मुझे बताइए प्रकाश की रफ्तार क्या है? निश्चित तौर पे आप कहेंगे 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड, ठीक है। तो इस रफ्तार से अगर प्रकाश कितना समय चले, एक साल चले प्रकाश, यानी 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से प्रकाश अगर एक साल चलेगा तो जो वो दूरी तय करेगा उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम प्रकाश वर्ष कहते हैं, जो कि है 9.46 इंटू टेन की पावर 15 मीटर, ठीक है। इसके बाद एक क्वेश्चन एग्जाम से पूछा जाता है कि दूरी में सबसे बड़ी यूनिट कौन सी है, तो इसका जवाब रहेगा पार्सेक, जिसकी वैल्यू जो है 3.08 इंटू टेन की पावर 16 है। अब याद कैसे रखेंगे, अगर लाइट ईयर में बात करें तो ये वैल्यू हो जाती है 3.26 लाइट ईयर, मतलब जो आपने ऊपर देखा था लगभग लगभग उसका क्या है, 3 गुना है। तो यहाँ पे 9.46 है तो ये लगभग कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। 30 के लिए यहाँ पे क्या लिया है, 3 पॉइंट लिया है, यानी एक जीरो की वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो 15 से बढ़ के यहाँ पे क्या हो गया, 16 हो गया है। अब इस तरीके से आप जो है इसे याद कर सकते हैं। अब पार्सेक जो है, लेकिन ये आया कहाँ से, तो देखिए ये जो है एक बहुत ही डिटेल में डिस्कस करने लायक मेथड से आया है, जिसको हम पैरेलैक्स एंगल जो है कहते हैं। अब ये पैरेलैक्स एंगल तो मैं अभी नहीं समझा पाऊंगा समय की कमी के कारण, पर मैं आपको इतना समझा सकता हूं कि जो सूरज है और एक तारा जो है उसके बीच की सीधे सीधे दूरी कितनी है, 3.26 लाइट ईयर है, और इसी को हम क्या बोल देते हैं, 1 पार्सेक जो है बोल देते हैं।
अब इसके बाद अगर मैं बात करूं तो लंबाई के अलावा हमने देखा था दो चीजें और क्या होती है प्रमुख में, तो एक होता है द्रव्यमान और दूसरा होता है समय। ये तीन भौतिक राशियां क्या होती हैं, प्रमुख होती हैं। अब इसमें सबसे पहला जो एग्जाम में पूछा जाता है वो है आउंस। एक आउंस जो है लगभग 28 ग्राम के बराबर होता है। अब आप कहेंगे सर ये आउंस क्या है, तो देखिए मैं जिम की भाषा में समझाता हूं। जिम वाले क्या होते हैं, एक बार में लगभग 30 ग्राम प्रोटीन जो है खाते हैं। अब इसके लिए क्या होता है, उनके जिम के बड़े-बड़े डब्बे आते हैं और उन डब्बों में क्या होता है, स्कूप जो है उससे जो है लिया जाता है प्रोटीन। तो ये एक स्कूप जो है कितने ग्राम का रहता है, आप मान लीजिए ये 28 ग्राम का रहता है। इसके अलावा एक यूनिट जो रहती है वो रहती है पाउंड, जिसको हम एलबीएस में क्या करते हैं बताते हैं। ये एक पाउंड जो है 16 आउंस के बराबर रहता है, मतलब आउंस से ये यूनिट क्या है बड़ी है और ग्राम्स में ये लगभग 450 ग्राम जो है रहता है। अब इसको याद कैसे करेंगे तो मैं बड़ी आसान तरीके से आपको बताता हूं। जैसे आप किसी जिम में मान लीजिए जाते हैं और आपने जो है 100 एलबीएस का वजन जो है उठा लिया, निश्चित तौर पे आप बहुत खुश हो जाएंगे, आप कहेंगे मैंने 100 किलो उठा लिया है। पर आप उसी वक्त आपका दोस्त आपको आके बताता है कि भाई ये किलो नहीं लिखा है, केजी नहीं लिखा है, यहाँ पे एलबीएस लिखा है। और एलबीएस लिखा है तो एक पाउंड जो है वो अगर हम बात करें तो वो आधे किलो से भी क्या होता है, कम होता है, क्योंकि एक किलोग्राम बराबर कितना होता है, 2.2 पाउंड्स जो है होता है। मतलब तूने 50 किलो से भी क्या करा है, कम वजन जो है उठाया है। ऐसे करके आप किलोग्राम बराबर पाउंड याद रख सकते हैं और उसी से आप पाउंड बराबर ग्राम जो है उसको भी निकाल सकते हैं। अब इसके अलावा जब आप अनाज खरीदने जाते हो तो मुझे बताइए अनाज कितनों में खरीदा जाता है। निश्चित तौर पे अनाज जो है वो सैकड़ों हजारों किलो में खरीदा जाता है, तो इसलिए वहां हमें इससे भी बड़े मात्रक की आवश्यकता होती है। तो इसलिए हम क्या लेते हैं, क्विंटल। एक क्विंटल मतलब 100 किलोग्राम और उससे भी बड़ी यूनिट क्या हो जाएगी, टन। एक टन बराबर 1000 किलोग्राम। इसमें देखिए मैट्रिक शब्द लिखा है जिसका मतलब यहां पर कहीं ना कहीं 3 शून्य से लगाया जा सकता है, ठीक है। इस तरीके से आप द्रव्यमान के जो प्रमुख मात्रक है उनको भी क्या कर सकते हैं, याद रख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें, तीसरा आते हैं समय के मात्रक। अब समय के मात्रक को तो अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ज्योग्राफी जब आप पढ़ते हैं तो उसमें इनको आप बहुत डिटेल में डिस्कस करते हैं। अभी के लिए हमें जो डिस्कस करना है वो है क्षेत्रफल के मात्रक। क्षेत्रफल की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सबसे पहला है एकड़। मुझे बताइए एक एकड़ क्या होता है? अगर आप किसान हैं तो इस एकड़ शब्द से आप बड़ा ही इत्तेफाक रखेंगे। तो देखिए एक एकड़ से आपसे इंपॉर्टेंट सवाल जो पूछा जा सकता है वो ये है कि एक एकड़ क्षेत्रफल जो है इसमें कितना यार्ड एरिया जो है आ जाता है। तो आपको ये सबसे इंपॉर्टेंट याद रहना चाहिए, 4840 यार्ड स्क्वायर जो है इसमें आ जाता है।
अब आप कहेंगे सर यार्ड क्या होता है? तो देखिए यार्ड जो है, अगर आपने क्रिकेट की पिच को ध्यान रखा हो तो वो कितने यार्ड की होती है? 22 यार्ड्स की होती है, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, गज के नाम से पुकारते हैं। ठीक है, इसके अलावा आपसे पूछा जा सकता है एक हेक्टेयर बराबर कितना होगा, तो एक हेक्टेयर जो है वो ढाई एकड़ के बराबर होगा। मतलब हेक्टेयर क्या है, वो एकड़ से भी बड़ी यूनिट है। और फिर एक किलोमीटर बराबर कितना होगा, तो ये सौ हेक्टेयर होगा। ऐसा कैसे? तो ऐसा इसलिए कि एक किलोमीटर बराबर क्या होता है, दस हेक्टोमीटर होता है। और इसी को अगर हम स्क्वायर कर दे तो एक किलोमीटर स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, सौ हेक्टेयर जो है हो जाएगा। और वही की वही यहाँ पर बताया गया है। मतलब आप कह सकते हैं यहाँ पर सबसे बड़ी यूनिट हो गई किलोमीटर, उससे छोटी हेक्टेयर, हेक्टेयर से छोटी एकड़, और एकड़ से छोटी यूनिट यहाँ पर क्या है, गज यानी कि यार्ड्स। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं तो देखिए आयतन के मात्रक ये आपसे जो है पूछे जाते हैं। आयतन में जैसा हम सब याद करते हैं कि एक लीटर बराबर क्या होता है, हजार घन सेंटीमीटर या क्यूबिक सेंटीमीटर होता है। पर इसका सटीक मतलब क्या होता है, तो देखिए इसको यहां पर जैसे ये एक क्यूब बनाया गया है जिसकी लंबाई कितनी है दस सेंटीमीटर, चौड़ाई कितनी है दस सेंटीमीटर, ऊंचाई कितनी है दस सेंटीमीटर। इसके अंदर आप क्या करेंगे, जब आप पानी डालेंगे तो कितना पानी आएगा, तो इसके अंदर पानी आएगा एक लीटर, या दूध डालेंगे तो कितना आएगा एक लीटर। तो इसलिए हम जो है कह देते हैं कि एक लीटर बराबर क्या होगा, हजार घन सेंटीमीटर होगा। क्योंकि एक लीटर पानी को कितना एरिया लगेगा, कितना वॉल्यूम लगेगा, सॉरी एरिया नहीं, हजार घन सेंटीमीटर वॉल्यूम जो है लगेगा। ठीक है, इसी को आप गैलन में भी प्रदर्शित कर सकते हैं। अब गैलन और बैरल ये एग्जाम्स में काफी पूछे जाते हैं। और अब आप कहेंगे ये क्या होता है, तो देखिए जैसे मैं समझता हूं पेट्रोल, पेट्रोल के दाम बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं, तो उसके बारे में तो आपने काफी कुछ सुना ही होगा। तो जब हम पेट्रोल खरीदते हैं विदेशी मार्केट से, तो ये पेट्रोल क्या खरीदा जाता है, ये बैरल में खरीदा जाता है। ठीक है, तो एक बैरल जो होता है उसके भीतर अगर मैं बात करूं तो कितने गैलन्स आ जाते हैं, बयालीस गैलन्स आ जाते हैं। अब आप कहोगे गैलन क्या होता है, तो देखिए जब आप पेट्रोल पंप जाते हैं तो पेट्रोल पंप पर आप देखते होंगे कि उनके पास क्या होता है, बीकर्स होते हैं, बर्तन होते हैं, जिन पे क्या लिखा होता है, एक गैलन, दो गैलन, ढाई गैलन वगैरह। तो ये असल में किस लिए होते हैं, क्योंकि एक बैरल जो होते हैं उसके अगर हम विभाजन करें तो बयालीस गैलन क्या होता है, उसमें जो है तेल जो है निकलता है। इसीलिए हम कहते हैं एक गैलन बराबर, सॉरी एक बैरल बराबर कितना हो जाएगा, बयालीस गैलन हो जाएगा।
अब लीटर्स में अगर बात करें तो जैसा कि मैंने कहा लीटर से बड़ी यूनिट क्या है, गैलन है, और एक गैलन बराबर कितना होता है, 3.785 लीटर होता है। याद रख लीजिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और गैलन से भी बड़ी यूनिट क्या है, बैरल। इस पे तो एग्जाम में क्वेश्चन भी आया है कि एक बैरल बराबर कितना होता है, तो 158.9 लीटर होता है। अगर आप चाहें तो एक सौ उनपचास, एक सौ उनसाठ लीटर भी इसको कह सकते हैं। तो ये सारी चीजें जो है एग्जाम्स में पूछी जाती हैं, तो ये आपको अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। इसके अलावा आज के सेशन की अगर मैं लास्ट स्लाइड की बात करूं तो ऐसा ही प्रीफिक्स भी काफी ज्यादा पूछे जाते हैं, तो इनके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। अब ऐसा ही प्रीफिक्स का स्टैंडर्ड चार्ट मैंने देखा है बुक्स में नहीं मिलता है, जिसके कारण स्टूडेंट्स को इसको समझने में बहुत दिक्कत आती है। तो इस चार्ट को आप ध्यान से देखिए, सेंटर में इसके क्या है, ग्राम। अब ग्राम के ऊपर क्या आएगा, तो जैसा कि आप जानते हैं डेका, हेक्टो, किलो, ये इसके ऊपर आएंगे, जिसमें हमने अभी देखा था कि एक किलोग्राम हमने मीटर में देखा था, ये आप ग्राम में कर रहे हैं। एक किलोग्राम किसके बराबर होगा, तो ये 10 हेक्टोग्राम के बराबर होगा, ठीक है। अब इससे और बड़ी units की अगर हम बात करेंगे तो ये कितना था, ये 10 की पावर 3 ग्राम जो है एक किलोग्राम के बराबर था। अब इसके ऊपर जाएंगे तो 10 की पावर क्या आ जाएगा, 6 ग्राम आ जाएगा। अब ये क्या है, ये कंप्यूटर की भाषा में आप याद कीजिए, मेगा, गीगा, टेरा, ठीक है। 10 की पावर 6, 10 की पावर 9, 10 की पावर 12। अब इतना तो मैं समझता हूं हर व्यक्ति को पता होता है। तो आपको यहां पर दो और याद रखने चाहिए इसके ऊपर, एक्सा और पेटा, यानी 10 की पावर 18 और 10 की पावर 15, ठीक है। उसी तरह से जब हम नीचे जाते हैं तो ग्राम के नीचे क्या आता है, डेसी, सेंटी, मिली। अब ये तो हर व्यक्ति ध्यान रखता ही है, 10 की power minus one, minus two, minus three. लेकिन इसके नीचे एग्जाम्स जो है पिछले सालों में क्वेश्चन करती आई है, माइक्रो और नैनो। बायोलॉजी में माइक्रो का काफी इस्तेमाल होता है और केमिस्ट्री में भी इस्तेमाल होता है। और जब हम वेवलेंथ बताना चाहते हैं तो वेवलेंथ हम जो है नॉर्मली जो मीटर में अगर बात करें तो नैनो में ही बताते हैं, नैनोमीटर करके बताते हैं, पर यहाँ पे ये क्या है, ग्राम्स में दिया है। तो नैनोग्राम और माइक्रोग्राम कितना हो जाएगा, जैसे ऊपर हमने करा था 3 के बाद सीधा 6, यहाँ भी क्या लिया हमने 3 के बाद माइनस सिक्स और फिर उसके बाद माइनस नाइन। अब इतना तो हर व्यक्ति को पता होता है, इसके भी ऊपर मैं आपको राय दूंगा कि दो कम से कम आपको याद करने चाहिए, पीको और फेमटो। पीको और फेमटो ये कितने हो जाएंगे, 10 की पावर माइनस ट्वेल्व और 10 की पावर माइनस फिफ्टीन। तो मैं समझता हूं यहां से भी जो क्वेश्चन बन सकता है वो भी आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो इसी के साथ मैं समझता हूं यूनिट एंड मेजरमेंट का जो सेशन है वो पूरा का पूरा आपको डिटेल में एक ही लेक्चर में अच्छे से समझ आ गया होगा। तो इस सेशन को आप अगर दोबारा देखें और अगर पसंद आया हो तो फिर आप हमारे चैनल को कल्याणी आईएएस अकेडमी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब जो हमारा अगला सेशन रहेगा उसमें हम न्यूटन के जो लॉ ऑफ मोशन है, गति के नियम है, उन पे चर्चा करेंगे। Thank you for watching.